हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल में। मैं आ गई हूँ एक बार फिर से कुछ दिवाली स्पेशल रेसिपीज़ लेकर, जो है नाश्ते की रेसिपी, जिसमें है जैसे कि flower मठरी और Allahabadi समोसे और चकरी मठरी और आपकी साखें जो होती हैं वो, इस तरह से ये सब नाश्ते हैं। इनको बनाने की ट्रिक थोड़ी सी अलग होती है। अगर आटा आप सही लगा लेते हैं तो बिल्कुल सही बनेगा, और आटे में कुछ गड़बड़ हुई तो फिर ये नहीं सही बन पाते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं। मैंने लिया है चार कटोरी मैदा और उसमें Ajwain और नमक डाला है। Ajwain क्रश करके डालें और मैदे में चार कटोरी आटे में एक कटोरी घी का मोयन लगेगा। ये हमारा मेजरमेंट होता है। आप अपने अकॉर्डिंग जितने कटोरी आटा या मैदा लीजिए उसके अकॉर्डिंग आप घी लीजिए और उस मोयन को अच्छे से लगाकर मसल मसल कर लड्डू बनने लायक बनाइए और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके उसको एक डो की फॉर्म में लाइए। इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने इसको गूंदना स्टार्ट कर दिया है। और इस प्रोसेस में मेरे को लगभग एक से सवा कटोरी पानी लग गया है। पानी इसमें ज़्यादा नहीं लगता है क्योंकि हमारा जो मैदा है या आटा आप जो भी ले रहे हैं वो घी से काफ़ी गीला हो चुका होता है, घी बहुत होता है उसमें, तो ज़्यादा पानी का यूज़ उसमें होता नहीं है। और अगर आटा गीला कर देते हैं आप, बाई चांस ज़्यादा पानी पड़ जाता है तो फिर हमारी मठरी कभी भी क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो मठरी क्रिस्पी बने इसके लिए हमको क्या करना है कि टाइट आटा लगाना है, बहुत ही टाइट डो लगेगा। अभी ये देखिए आपको ऐसा ही थोड़ा सा दिख रहा होगा रफ रफ सा, तो इसको रख देंगे रेस्ट करने, उसके बाद ये सही हो जाएगा। अब हम बनाते हैं Allahabadi समोसे के लिए एक फिलिंग। तो उसके लिए मैंने Namkeen ली है, Namkeen कोई भी ले सकते हैं। उसमें डालेंगे एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, Lal mirch powder और डालेंगे आमचूर पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च अगर डालना चाहते हैं तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और इसके बाद थोड़ा सा Bhuna jeera का पाउडर करीब हाफ चम्मच, एक चम्मच आमचूर, आधे चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा चीनी और डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच इसमें Kasuri methi जो ग्रीन वाली होती है वो, और थोड़ा सा Kala namak. ये सारे मसाले डाल करके हम इसको बिल्कुल हल्का सा दरदरा सा मिक्स पीस कर रेडी कर लेंगे। देखिए ये रेडी हो गया है, इसको एक बर्तन में निकालते हैं। और इसके बाद इसमें झंझट कोई नहीं है कि हमको दाल फुलाना है, भिगाना है, पीसना है, धुलना है, कुछ भी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और ये देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में भी इनका टेस्ट बहुत अच्छा होता है।
इस मिक्स में हम एक चम्मच के करीब घी मिला देंगे और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करके साइड में रख देंगे। फिर हम देखते हैं हमने जो आटा का डो लगा के रखा था वो कैसा है। देखिए कितना ये हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा ग्रीस कर देंगे, अच्छे से रगड़ रगड़ कर थोड़ा सा नॉर्मल करेंगे। और लीजिए इस तरह से बेला, बीच से कट किया और समोसे बनाने की प्रोसेस रेडी हो गई। अब हम इसमें इस फिलिंग को भरेंगे और समोसे का शेप देंगे और इसको पानी लगाकर ज़रूर चिपकाइएगा, नहीं तो ये बाद में फिर कढ़ाई में जाकर खुलने लगते हैं, क्योंकि मोयन बहुत होता है, उसके वजह से ये कढ़ाई में जाकर खुल जाता है। तो अच्छे से इसको बिल्कुल सील कीजिए और स्टफिंग भरिए बढ़िया सी। अब हम ये बनाने जा रहे हैं flower mathri, जो देखने में तो बहुत ट्रिकी लगती है लेकिन बहुत इजी है बनाना, और देखने में जितनी ट्रिकी है उतनी ही इजी है और बहुत ही कम समय में बड़े अच्छे से कोई भी बना सकता है। इसके लिए मैंने ढेर सारी पूड़ियाँ बेली हैं, उनको चार पार्ट में डिवाइड किया और देखिए इस तरह से रखते हुए हम बनाएंगे इसको। ये देखिए इस तरह से रोल कर दिया है। अब ये एक flower का शेप ले लेगा, इसको बीच से कट कर देंगे। ये लीजिए हमारी flower mathri बनकर रेडी है। और इसकी पेटल्स हम थोड़ी सी खोल देंगे जिससे कि ये flower के शेप में लगने लगेगा एक्चुअली। और ये लीजिए देखिए कितनी बढ़िया से flower बन गए हैं। और ये तो जिसके सामने ही आप रखेंगे वही कहेगा कि ये आपने बनाया कैसे। तो इस तरह से ये हमारी दो बन गई हैं। अब बाकी की भी बना लेते हैं। देखिए अब इतनी चीज़ें जब बनाते हैं तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो वीडियो अगर थोड़ी सी बड़ी हो जाए तो प्लीज़ don't mind, और इसको पूरा वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि सारी चीज़ें बनाने के लिए उनका प्रोसेस और उनकी तरीके देखना ज़रूरी है। अगर कुछ भी मिस होता है तो फिर चीज़ थोड़ा सा बनने में गड़बड़ हो सकती है। तो इसलिए मैं बार-बार कह रही हूँ कि वीडियो को फुल देखिएगा, तभी आप पूरे तरीके से सब समझ पाएंगे। क्योंकि देखिए ये flower भी बनाने में कितने ट्रिकी लगते हैं, लेकिन बनाना कितना इजी है, ये तो पहले नहीं पता था। तो इसी तरह से बाकी की चीज़ें भी हैं, तो आगे भी देखते जाइए और क्या-क्या है। ये लीजिए मैंने एक बड़ी सी रोटी जैसा बेल लिया है और उसमें ये एक स्लरी मैंने घी में मैदा मिलाकर बनाई थी, उसको लगाया, यूँ रोल रोल कर देंगे इसको और इसको सील करके थोड़ा सा चपटा करेंगे। और ये लीजिए ये मठरी हमने इस तरह से कट कर ली है। इसको थोड़ा सा टाइटली चपटा करिएगा, नहीं तो ये खुल जाएगी। और ये लीजिए ये हमारी रेडी हो गई हैं मठरियाँ। और अब दूसरा लेंगे बेल कर, उसको भी इसी तरह से बेल लेंगे और स्लरी लगा करके उसको भी तैयार कर लेंगे और रोल रोल कर लेंगे उसे भी।
और इस तरह से कट करेंगे। ये दोनों लगभग सेम है, लेकिन काफ़ी अंतर है। ये जो मठरियाँ हैं, ये हमारी जो दिवाली पे हम पटाखे में चक्री चलाते हैं ना, बिल्कुल उस तरह की बनती है ये, और देखने में भी बहुत बढ़िया लगती है इसको। तो मैं तो इसे चक्री वाली मठरी बोलती हूँ, बाकी आप इसको क्या नाम देंगे ये आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए मैंने इस तरह से अभी ये सब चीज़ें बना ली हैं। अभी थोड़ा-थोड़ा ही बनाया है क्योंकि वीडियो में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसलिए मैंने थोड़ा-थोड़ा बनाकर दिखाया है आप लोगों को। बाकी मैं बाद में करूँगी। और ये लीजिए हमारा यहाँ पर ऑयल गर्म हो गया है। पहले अच्छे से ऑयल को गर्म कर लीजिए और फिर गैस को स्लो कर दीजिए। और ये सब जो कुकिंग है हम स्लो फ्लेम पर ही करेंगे, क्योंकि जो अगर तेज़ में करेंगे तो फिर ये सही नहीं बनेंगे। ऊपर से तो लगेगा कि पक गए हैं, लेकिन अंदर से पूरी तरह से नहीं पकेंगे, तो अंदर से जो कच्चापन रह जाएगा तो वो फिर अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि फ्लेम को थोड़ा सा स्लो ही रखें। इस तरह से ये हमने समोसे डाल दिए हैं फ्राई करने के लिए, जो कि ये बहुत ही बढ़िया मसालेदार और महीनों तक चलने वाले होते हैं। इनको आप एक बार बना कर रख लीजिए और महीने भर तक खाते रहिए, बिल्कुल भी ख़राब होने का कोई झंझट नहीं है। और इनको हम मिनी समोसे भी बोलते हैं, Allahabadi समोसे भी बोला जाता है। ये लीजिए हमारी flower मटरी, और flower मटरी मठरी के तो कहने ही क्या है, बहुत ही गजब लग रही है देखने में। तो इसको तो ट्राई करना बनता ही है, बिल्कुल दिवाली पर ट्राई कीजिए आप और सभी को खिलाइए, सब बिल्कुल फ़ैन हो जाएंगे। ये लीजिए हमारी चकरी, जो चकर गिन्नी होती है, बिल्कुल वही वाली मठरी है ये, चकर गिन्नी वाली, और इसको भी बनाइए। इस तरह से मेरा दिवाली का नाश्ता जो है रेडी हो गया है। और आप भी बनाकर रख लीजिए और मुझे बताइएगा कि आपने क्या-क्या बनाया है, आपको इसमें कौन सी चीज़ अच्छी लगी है, कौन सी ख़राब लगी है। अगर कुछ ख़राब भी लगा है तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं, जिससे कि मैं अगली बार के लिए कुछ बेटर कर पाऊँ और उसको सुधार पाऊँ अपनी गलती को, अगर कोई गलती मुझसे हो रही है, क्योंकि हम सभी लोग सीखते हैं एक दूसरे से। तो अगर आप मुझे कुछ बताएंगे बेटर तो मैं उसको भी समझने की कोशिश करूँगी। तो इस तरह से मेरा साथ देते रहिए। और लीजिए ये हमारे namek pare जो नॉर्मल वाले हैं बन गए हैं और हमारा सारी चीज़ें बनकर बिल्कुल रेडी हो गई हैं। देखिए इस तरह से समोसे हमारे रखे हैं। ये सारी चीज़ें लेकर आप खुद बनाइए और अपने घर वालों को खिलाइए और happy Diwali in advance. And खूब पटाखे चलाइए, खूब मिठाई खाइए और चलिए बाय बाय, फिर मिलती हूँ।